Friends, welcome to back my channel. मैं हूं लवलेश कुमार, आप देख रहे हैं J Tech Tips। दोस्तों, यदि आप चाह रहे हो घर पे छत पे solar panel लगवाना तो आज का ये वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि आपको सब्सिडी वाले सोलर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, और साथ में आज आपको बताना हूँ net metering के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो आपको यूनिक होने वाला है, तो ज़रूर इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे ऐसे ही वीडियोज़ आपको टाइम पर मिलते रहें। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप क्या जानना चाहते थे जो इस वीडियो में रह गया, या आप अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं, ठीक है, तो ये ज़रूर बता दिया करें। तो दोस्तों, बात करते हैं solar panel के लिए। तो solar panel का ध्यान आता है तो सबसे पहले दिमाग में एक ज़रूर घंटी बजती है कि सब्सिडी मिल जाए। हाँ, हलवा खाने जाएंगे, रसगुल्ला खाने जाएंगे या कुछ भी शॉपिंग करने जाएंगे, वहाँ हम दिमाग में नहीं लगाते कि सब्सिडी मिल जाए। महंगी से महंगी कार खरीदने जाएंगे तो वहाँ दिमाग में नहीं आता कि हमें उसमें सब्सिडी मिल जाए। लेकिन यदि आपको solar panel के बारे में यदि आप सोच रहे हैं तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि सब्सिडी मिल जाए, जबकि आपको सोलर आपको प्रत्यक्ष फ़ायदा देने वाला, आपको लगाते ही साथ तो आपकी बिजली तुरंत माने बिल बंद हो जाएगा, कम हो जाएगा, जैसा पैनल आपने लगाया उस पैटर्न से। कुल मिला के फ़ायदा आपका है। आप चाहते हो गवर्नमेंट इसमें सब्सिडी दे, बहुत अच्छी बात है, सब्सिडी मिल रही है। लेकिन आज की डेट में आपको बताना चाहता हूँ, सब्सिडी वाले जो solar panel होते हैं वो ओल्ड टेक्नोलॉजी के होते हैं, उसमें पैनल बहुत ज़्यादा लगेंगे, बिजली कम बनेगी, टेक्नोलॉजी ख़राब है, इसलिए आप सब्सिडी वाले solar panel के चक्करों में ना पड़ा करें। क्योंकि जो सब्सिडी वाले solar panel लगाते हैं वो हमेशा रोते रहते हैं कि हमारा बारिश में काम नहीं कर रहा है, हमारा हल्की सी धूप चली जाती है उसमें काम नहीं कर रहा है, बिजली प्रॉपर नहीं बन रही है, क्योंकि वो सब पॉली solar panel होते हैं जो सब्सिडी में आते हैं। और कुल मिला के मैं ऐसे बता देता हूँ कि जो solar panel जैसे मान लीजिए 40 रुपये पर वाट है आज की कीमत, तो सब्सिडी वाला solar panel वैसे ही आपको 60 रुपये पर वाट मिलने वाला है, और उसमें 10-20%, 25% या 35% जो सब्सिडी मिलेगी वो आपको काटने के बाद भी आप करंट मार्केट प्राइस से महंगा ही पड़ने वाला है। तो सब्सिडी वाला दिमाग से निकाल दिया करें। यदि कोई कह रहा है दोस्त तो कि हम सब्सिडी पे लगवाएंगे या सब्सिडी मिली, तो उसको इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना, जिससे उसके मन का भी वहम दूर हो जाए। क्योंकि जहाँ सब्सिडी का नाम आता है वहाँ कुछ कुछ यूनिक फर्म है जिनके थ्रू ही ये solar panel खरीदने होते हैं, और उन फर्मों का क्या है, उन फर्मों की solar panel की क्वालिटी बहुत ज़्यादा घटिया होती है, जो गवर्नमेंट से इनका टाइप होता है। और यदि आप जैसे अच्छे पैनल खरीदना चाहते हैं, जैसे लूम सोलर है, टाटा है या कोई अदर पैनल खरीदना चाहते हो, तो ये पैनल आपको सब्सिडी में नहीं आपको अलाउ किए जाएंगे, आपको उन्हीं के पैनल लेने पड़ेंगे जो उनके पास होते हैं। तो वो सबसे दुनिया के सबसे घटिया मटेरियल से बने हुए मोनो पॉली क्वालिटी के सोलर होते हैं, जबकि आज की डेट में मोनो सोलर जो मोनो वाले होते हैं उनका प्रचलन है, वो हाई एफिशिएंट होते हैं। तो ऐसे में आपको जो आपको करंट रेट solar panel चल रहा होता है मार्केट से, उससे करीब करीब 25-30% ऊपर के दामों पे आपको वो सोलर चिपकाए जाते हैं, और वो सोलर चिपकाए जाते हैं ऐसे कि जो आपके काम में नहीं आए, बस आप सब्सिडी खाएं और अपना मज़े करें।
तो अधिकतर आपने देखना कि ग्राम पंचायत प्रधान इन लोगों ने जो भी सब्सिडी वाले solar panel लगाए हैं उनके यहाँ वो पैनल लगे हैं, धूल खा रहे हैं, काम नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होगी। तो यदि 200 वाट का solar panel लगा है तो वो 100 वाट, 180 वाट, 100 वाट, 120 वाट ही देगा, 200 वाट कभी नहीं देगा। लेकिन यदि आप मोनो क्वालिटी के, जैसे मोनो क्वालिटी में आ रहे हैं, हाफ कट आ रहे हैं, शार्क फिन आ रहे हैं और 8 8 9 9 बस बार के आ रहे हैं, 12 बस बार तक के भी आ चुके हैं, 11 बस बार तक के, उन solar panel को लगाते हैं तो वो आपके सुबह सुबह 5:30 बजे 6 बजे से जैसे ही आपकी उजाला शुरू होता है उस समय से काम करना शुरू कर देते हैं। जब तक आपका उजाला रहता है, जितने समय आप ड्राइविंग कर सकते हैं, गाड़ी चला सकते हैं रोड पे, उतने उजाला रहे यदि आपकी धरती पे, तब तक ये solar panel काम करते हैं। तो सबसे अच्छा है कि आप सब्सिडी दिमाग से निकाल दें। अब आती है बात net metering के लिए कि net metering वाला हमें लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए। net metering लगवाने के बाद तो आप दोस्तों बिल्कुल अच्छे से फंस जाने वाले हो। आपको net metering चाहे किसी भी आप भारत के किसी भी स्टेट में रह रहे हो, कोई भी बिजली कंपनी आपको पैसा नहीं देने वाली है बिजली की। मतलब आप जितनी बिजली कंपनी को बेचेंगे उसका आपको एक रुपया भी नहीं देगी कंपनी। ये किसी भी स्टेट में हो, आप चाहे कश्मीर से लेके कन्याकुमारी हो, चाहे आप गुवाहाटी से लेके गुजरात तक हो, कहीं पे भी आप चले जाइए, वहाँ आपको पेमेंट नहीं किया जाता है। बस आपका माइनस में अकाउंट बनाते जाएंगे कि आप जैसे अब बिजली कंपनी पे 2000 की देनदारी है, 20,000 की देनदारी है, 50,000 की देनदारी है, तो वो देनदारी दिखाते रहेंगे, लेकिन आपको पेमेंट नहीं किया जाएगा। उस देनदारी को आप ऐसा कर सकते हो, कभी शादी विवाह है, कोई जन्मदिन वगैरह है, उस समय आप एक्स्ट्रा उनसे बिजली लेके फूंक लें और वहाँ इस बिजली के बिल को क्रेडिट बनना बराबर कर लें। तो इस तरह से उनका हिसाब किताब चलता है। वो हिसाब किताब ऐसे चलता है कि net metering वाले जो सोलर्स होते हैं उनको आपके घर के लोड से ऊपर नहीं लगाने दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए आपके घर का लोड है 2 किलोवाट या 3 किलोवाट, तो आपको जो पैनल लगाने हैं वो 2 किलोवाट या 3 किलोवाट से ऊपर नहीं लगाने देंगे। तो उससे क्या होता है, 2 किलोवाट जब आप पैनल लगाएंगे तो आपकी बिजली बहुत कम बनेगी और दिन में जो आपकी net metering पे चली जाएगी वो आप रात में यूज़ कर लें, दिन में भी आप यूज़ कर रहे हैं तो अच्छी बात है। तो इस तरह से वो बराबर होता रहता है। माने आपने बिजली बनाई, कुछ आपने यूज़ करी, जो बच गई तो net meter पे चली जाएगी, तो मीटर माइनस में चला जाएगा। यदि आपको पास जब बिजली बंद हो जाती है तो मीटर प्लस में से आपको बिजली खर्च करने लगोगे, मीटर प्लस में चलने लगेगा। तो इस तरह से क्या होता है कि आपकी यूनिट को कम बढ़ किया जाता है। यदि मान लो आपकी बिजली net meter पर ज़्यादा जा रही है तो वो माइनस में दिखाने लगेगा। यदि आप बिजली बोर्ड से आप बिजली वापस ले रहे हैं तो वहाँ मीटर चलने लगेगा। तो इस तरह का पूरा हिसाब किताब होता है, लेकिन इस पूरे हिसाब किताब में आपको पैसा नहीं दिया जाता, आपको बस बिजली का जीरो कर दिया जाएगा। और यदि आप थोड़ा सा ज़्यादा बिजली चला रहे हैं और यदि net meter से बिजली कम जा रही है फीडर पे तो आपका थोड़ा बहुत बिल आता रहेगा। तो यदि आपके मन में ये है कि मैं छत पर solar panel लगवा के 10-20 हज़ार की बिजली यदि बेच सकेंगे और आप नकद कमा सकेंगे तो इस चक्कर में मत पड़ जाना, कन्फ्यूजन में मत रहना, वहाँ से आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आपको सिर्फ उतना ही solar panel लगाने की परमिशन दी जाएगी जितने आपके घर का लोड है, जिससे जिससे बिजली विभाग को आपके ऊपर देनदारी ना बने। तो यदि आप net meter लगवाने की सोच रहे हैं तो उससे अच्छा है आप हाइब्रिड मीटर लगवाएं और अपनी बिजली आप खुद जलाएं, यूज़ करें और उसको बेचने वाचने के चक्कर में ना पड़ें। तो दोस्तों आज का लग रहा होगा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। यदि इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करना। क्या जानकारी और आप जानना चाहते थे जिस वीडियो मिस हो गई है वो कमेंट बॉक्स में बताएं। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में बताएं। यार कमेंट बॉक्स खुला है आपके लिए, कुछ ना कुछ कभी कभार कुछ का टाइप कर दिया करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन, तब तक के लिए take care, bye bye, have a good day.